Hello friends, welcome trend stocks. And देखिए एज एक्सपेक्टेड आज निफ्टी ने अच्छी खासी गैप अप ओपनिंग दी, उसके बाद में वोलेटिलिटी इंक्रीज हुई, मार्केट्स नीचे भी आए, लेकिन यहाँ पे रिकवरी जो थी वो बहुत प्रोमिनेंट थी। क्लोजिंग के वक्त अगर आप देखें 16,500 के लेवल के आसपास क्लोजिंग होती हुई दिखाई दी है, सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब देखिए एक्सपायरी नजदीक है 26 अगस्त 2021 को, जो होगी मंथली एक्सपायरी, एंड एक पर्टिकुलर स्ट्राइक प्राइस पर सबसे बड़ा ओआई बैठा हुआ है जहां पर स्ट्रैडल क्रिएटेड है, और वही स्ट्राइक प्राइस आपको पैसा कमा के देगा जबरदस्त तरीके से। ज्यादा डिटेल में जानकारी लेंगे निफ्टी टुमारो की आज की वीडियो में, जो आएगी बस अब से कुछ ही देर में। फिलहाल इस वीडियो के अंदर आपको लेके चल रहा हूं AFFLE INDIA लिमिटेड के अंदर। AFFLE INDIA जो कि एक स्मॉल कैप कंपनी है, आज तकरीबन साढ़े चार परसेंट की गिरावट है। हालांकि पिछले अगर कई महीनों का इतिहास देखें तो ये स्टॉक प्राइस अपने टॉप से, अपने 52 वीक हाई से लगभग आधा हो चुका है। बहुत बेहतरीन कंपनी, बहुत शानदार कंपनी, 800 से नीचे का इसका स्टॉक प्राइस हुआ करता था मार्च के आसपास अगर आप देखें, वहां से sixty two hundred, sixty two hundred and eighty five rupees तक के 52 वीक हाई इसने लगाए थे 5 मार्च 2021 को। और ये देखिए एक ऐसी कंपनी है जो मोबाइल, अ, मार्केटिंग के बेसिस पर इंडिया में सबसे बड़ा स्ट्रक्चर लेके बैठी हुई है, एंड मोबाइल एप्लीकेशंस को यूज करते हुए जो आप एड्स एनकाउंटर करते हैं, उनको देखते हैं, वो सारे के सारे इसी कंपनी के द्वारा मैनेज किए जाते हैं। अच्छा, यहां पर आज मेरे पास में सिक्योरिटी प्लस डिलीवरी पोजीशंस नहीं है इसकी अपडेटेड, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा पा रहा हूं। फिलहाल मैं आपको एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन जो इस स्टॉक के ऊपर आया है वो देखने की कोशिश करते हैं, एंड फिर चार्ट के ऊपर आपको लेके चलूंगा, टेक्निकली जानने की कोशिश करेंगे कि क्या इस स्टॉक के अंदर इस न्यूज की वजह से आपको पोजीशंस बनानी चाहिए इतनी गिरावट के बाद या फिर नहीं। तो सबसे पहले बीएसई के कम्युनिकेशन जो यहां पर आई है कि 26 अगस्त 2021 को ये कंपनी एक SPLIT कंसीडर करने जा रही है। इनफैक्ट उसका अप्रूवल भी आ सकता है अगर, आ, शेयर धारकों की तरफ से अप्रूवल मिल जाता है। तो अभी इसकी जो फेस वैल्यू है आप देखिए यहां पर 10 रुपए है, और इसका जो स्टॉक प्राइस है आज की तारीख के हिसाब से देखिए तो तीन हजार आठ सौ छत्तीस, three thousand eight hundred thirty six rupees का इसका हैवी टिकट साइज का स्टॉक प्राइस है। इसको SPLIT करने की बात की जा रही है, तो अगर ये लिस्ट पकड़ते हैं कि लिस्ट इसको लेके आना है, ज्यादा से ज्यादा पार्टिसिपेशन बढ़ाना है, अ, रिटेल इन्वेस्टर्स का, तो हो सकता है ये एक शेयर 10 पार्ट में डिवाइड हो जाए। तो उसके हिसाब से तकरीबन 380 रुपए का एक शेयर बैठेगा अगर ऐसा होता है तो। ये ज्यादा जानकारी हमें मिलेगी 26 तारीख को कि किस रेशो के अंदर ये लोग SPLIT करने जा रहे हैं। देखिए ये न्यूज जो थी आज की ही है, 23 अगस्त 2021 की। इनफैक्ट अगर और इसका टाइम मैं आपको दिखाऊं तो यहां पर आप देखिए दस बज के तीन मिनट की ये न्यूज है। क्यों आपको टाइम दिखा रहा हूं? क्योंकि देखिए अब मैं आपको चार्ट्स के ऊपर दिखाता हूं, इस स्टॉक के अंदर कोई बड़ा इंपैक्ट इस न्यूज का नहीं पड़ा है।
लगातार ये स्टॉक पिछले कई महीनों से गिरावट दिखा रहा है। ये है वो लेवल्स जहां पर इसने अपने नए 52 वीक हाई लगाए थे मार्च 2021 में। एंड सिंस फ्रॉम then एक बहुत बड़ी गिरावट इस स्टॉक ने देखी है और बहुत ज्यादा लोग इस स्टॉक के अंदर फंसे हुए हैं। यहां पर आया है देखिए आज ये, एंड इस लेवल को अगर मैं समझता हूं तो देखिए ये एक वो लेवल है जहां पर ये प्रीवियसली कंसोलिडेट हुआ हुआ है एंड इस कंसोलिडेशन के बाद में इस स्टॉक ने एक बहुत बड़ी तेजी दिखाई थी। लेवल्स यही हैं तकरीबन 4000 के, और जब ये यहां से इसका ब्रेकआउट हुआ तो ये कहां तक पहुंचा था, 6200 तक के लेवल्स पर पहुंचा था। तो ये हमें भूलना नहीं चाहिए कि जिस एरिया में ये आ चुका है ये एक बहुत स्ट्रांग सपोर्ट का एरिया है, यानी कि फर्दर इसके अंदर गिरावट होना काफी ज्यादा मुश्किल होगा इस सपोर्ट को तोड़कर। दूसरा देखिए जो यहां पर टेक्निकल इंपैक्ट इस स्टॉक के ऊपर आ रहा है वो है इसका आरएसआई। आरएसआई की वैल्यू इस वक्त अगर आप देखेंगे तो 21 पॉइंट्स के आसपास है, बिल्कुल ओवरसोल्ड जोन में जा चुका है एंड यहां से एक रिवर्सल होने के चांसेस बन सकते हैं, क्योंकि एक तो देखिए ये अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के ऊपर यहां पे बैठा हुआ है, स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है जहां पर ये इसने अभी क्लोजिंग दी है। दूसरा, ओवरसोल्ड के अंदर रिवर्सल आरएसआई में कभी भी आ सकता है। अगर आरएसआई रिवर्सल दिखाता है तो डेफिनेटली यहां से बाइंग अपॉर्चुनिटी दिखाई दे सकती है। दूसरा देखिए SPLIT की न्यूज आई है, कोई बड़ा इंपैक्ट यहां पर स्टॉक मार्केट पे नहीं पड़ा, जबकि मैं आपको बार-बार बता रहा हूं कि आजकल स्टॉक मार्केट्स न्यूज के बेसिस पर बहुत ज्यादा सेंसिटिव हो गया है। किसी भी स्टॉक में अगर इस टाइप की कोई न्यूज आती है तो बहुत जबरदस्त तरीके से बाइंग इंटरेस्ट उस स्टॉक में देखा जाता है इक्विटीज के अंदर। लेकिन यहां पर इतनी भयंकर गिरावट हो चुकी है कि लोगों का पैसा ऑलमोस्ट आधा हो गया है, तो यहां पर देखिए एक डर का माहौल जरूर है। तो मैं ओवरऑल अगर आपको बताऊं जो चार्ट स्ट्रक्चर है बहुत ज्यादा वीक है, बहुत ज्यादा वीक है एंड इसीलिए इस स्टॉक के अंदर अभी कोई फ्रेश पोजीशंस बनाना शायद सही नहीं होगा जब तक कंफर्मेशन ना मिल जाए कि इस स्टॉक के अंदर रिवर्सल आ रहा है या फिर नहीं, तब तक इस स्टॉक के अंदर आपको कोई फ्रेश पोजीशंस नहीं बनानी चाहिए। अब सबसे बड़ा जो सवाल आता है वो ये है कि जो लोग इन लेवल्स के ऊपर फंसे हुए हैं टॉप के ऊपर, उनको क्या करना चाहिए। देखिए पहले तो यहां पर जिन लोगों ने बाइंग करी है, आपको मैं बता दूं आपका बहुत गलत स्टेप था, क्योंकि इस दौरान अगर आप आरएसआई की वैल्यू देखेंगे तो बहुत हाई थी और आरएसआई के बिना देखिए अगर आप किसी भी स्टॉक के अंदर पोजीशन बना रहे हैं तो बहुत ज्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है। आरएसआई की वैल्यू अगर अपने ओवरबॉट जोन के अंदर हो तो वहां से उसका जो बाइंग लेवल है वो बहुत अनस्टेबल हो जाता है, वहां से कभी भी उसके अंदर देखिए गिरावट आ सकती है। और ऑलरेडी देखिए इस स्टॉक की अगर मैं आपको बात बताऊं तो ये मार्च 2021 में किन लेवल पर था, 700, 876 पर, एंड उससे पहले अगर आप देखेंगे बेसिकली और एक साल पहले अगर आप चलते हैं तो तकरीबन 750 के लेवल पर। तो दो साल के अंदर इस स्टॉक प्राइस ने 750 के लेवल से और तकरीबन बासठ सौ के लेवल्स गेन करें तो ऑलरेडी बहुत बड़ी तेजी स्टॉक के अंदर बन चुकी थी। और भी आपको एक इंपॉर्टेंट पॉइंट दिखाता हूं कि देखिए इस स्टॉक के अंदर सेबी ने ASMLT stage 4 भी लगाया हुआ है, यानी कि एडिशनल सर्विलेंस मैकेनिज्म स्टेज 4। मतलब किसी भी स्टॉक के अंदर अगर कोई ऑपरेटर्स या फिर कुछ इस टाइप की सस्पिशियस एक्टिविटी देखी जाती है ट्रेडिंग के अंदर, तो वहां पर एडिशनल सर्विलेंस मैकेनिज्म सेबी लगा देती है, so that to protect the retail investors money. कि ऐसा क्या हो रहा है उसको चेक करने के लिए, उसको बेसिकली आइडेंटिफाई करने के लिए कि कहां, कहां से इतना बड़ा पैसा आ रहा है इस स्टॉक के अंदर कि ये सात सौ रुपए से बासठ सौ रुपए पहुंच गया, एंड वहां से रेक्टिफिकेशन करने की कोशिश की जाती है। तो ओवरऑल देखिए अगर स्टॉक के अंदर इस टाइप की पोजीशंस बनी हुई हो तो हायर लेवल्स पर हमें पैसे उस स्टॉक में नहीं लगाने चाहिए। तो फिलहाल जो कंडीशन है वो यही है कि इसका आरएसआई एंड स्टॉक प्राइस जब तक रिवर्सल नहीं लेता तब तक हमें इस स्टॉक के अंदर फर्दर कोई पोजीशंस नहीं बनानी चाहिए। अगर यहां से कोई रिवर्सल आता है तो देखिए पहला टारगेट क्या हो सकता है। मैं समझता हूं कि देखिए जिस लेवल पर इसने एक बेस बनाया था, नीचे गिरते हुए कंसोलिडेट हुआ था, यहां कहीं मैं बात कर रहा हूं, यहां तक के टारगेट आपको इस स्टॉक के अंदर देखने को मिल सकते हैं और ये टारगेट देखिए तकरीबन बयालीस सौ रुपए के आसपास आपको देखने को मिल सकते हैं। लेकिन एक साथ में और चीज आपको मैं बता रहा हूं, देखिए जब भी किसी स्टॉक के अंदर BONUS या SPLIT आता है, देखिए BONUS और SPLIT दोनों अलग-अलग चीजें होती हैं, लोग उसको एक तरीके से समझते हैं, लेकिन bonus is all together a different concept that is basically a bonus, a gift that has been given by the company to its shareholders. लेकिन SPLIT क्या है? SPLIT के अंदर कोई फंडामेंटल चेंजेस नहीं हो रहे हैं कंपनी में। SPLIT से कोई भी पैसा कंपनी से ना तो आ रहा है ना जा रहा है। Split is only a technical change जो उसके फेस वैल्यू में किया जाता है। एंड क्योंकि फेस वैल्यू जब SPLIT होती है तो उस वक्त जो भी प्रीमियम प्राइस होता है स्टॉक मार्केट पे, प्रीमियम प्राइस मतलब वो प्राइस जिस पे आप खरीद बेच करते हैं, यानी कि ये वाला प्राइस जो इस वक्त चल रहा है, वो भी सिमिलर रेशियो में डिवाइड हो जाता है। तो ओवरऑल सिचुएशन क्या है, इतने बड़े प्राइस के ऊपर क्यों बेसिकली SPLIT क्यों लाया जाता है? क्योंकि देखिए जब प्राइस बहुत ज्यादा बढ़ जाए तो एक आम इन्वेस्टर ऐसे बड़े हैवी स्टॉक के अंदर पैसा नहीं लगाता, तो रिटेल इन्वेस्टर्स का पार्टिसिपेशन बढ़ाने के लिए SPLIT किया जाता है। एंड जनरली हमने देखा है कि पिछले एक डेढ़ साल में जितने भी स्प्लिट्स आए हैं, SPLIT आने के बाद में कंपनी चाहे कितनी भी अच्छी हो, कम से कम डेढ़ दो महीने तक के लिए स्टॉक प्राइस बिल्कुल स्टैग्नेंट हो जाता है, यानी कि कंसोलिडेट हो जाता है, बहुत कम उसके अंदर वोलेटिलिटी होती है और बहुत कम गेम प्ले होता है। ऐसा जनरल वे में देखा जा रहा है, ऐसा इस स्टॉक के साथ भी होगा, ऐसा कोई गारंटी नहीं है। ओवरऑल सिचुएशन ये है कि जब तक पिक्चर क्लियर ना हो, मेरे कहने का नटशेल में मतलब ये कि जब तक पिक्चर क्लियर ना हो तब तक इस स्टॉक के अंदर पैसे नहीं लगाने चाहिए, क्योंकि रिटर्न मिलना यहां से इन कंडीशंस के साथ में बहुत मुश्किल है। तो ज्यादा जल्दी अगर रिटर्न आपको चाहिए तो आपके लिए और स्टॉक्स हैं, और अगर आप SPLIT का फायदा लेना चाह रहे हैं तो डेफिनेटली फिर आपको स्टॉक के अंदर काफी नीचे का बॉटम बन चुका है, यहां से भी आप पोजीशंस बना सकते हैं, लेकिन आपको कितना टाइम रुकना पड़ेगा अपने रिटर्न्स को लाने के लिए उसका अभी कुछ भी नहीं कहा जा सकता, वो अभी डेफिनेट नहीं है यहां से। तो ऑल ओवर ये सिचुएशन है AFFLE INDIA लिमिटेड में, जिसमें एक बहुत भारी गिरावट आ चुकी है 6200 रुपीस से लेके एंड इस वक्त अभी 3800 रुपीस के आसपास है। चेक करना है कहां सपोर्ट है, कहां से रिवर्सल है, एंड then सोच के समझ के तब इसके अंदर पोजीशंस बनानी है। तो ऑल ओवर इस वीडियो को मैं करता हूं यहीं पर ही पैक। ये वीडियो आपको कैसे लगी प्लीज मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में अगले स्टॉक के साथ। Till then thank you, bye bye.